सब्सक्राइब कीजिए फिजिक्स वेंडम चैनल को और बेल आइकन को दबाईए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हेलो एवरिवन आज हम क्लास 10 का 12 चाप्टर इलेक्रिसिटी करेंगे इस चाप्टर की लास्ट वीडियो में मैंने आपको वोल्ट मीटर के बारे में बताया था पोटेंशल डिफरेंस बढ़ाया था आज इस वीडियो में हम इस चाप्टर के दो बहुत इंपोर्टन टॉपिक्स करेंगे जो फर्स्ट में आता है आपका सिंबल की यह जो सिंबल्स है यह आपके सर्कित में बहुत ज्यादा हेलप करेंगे अगर आप सर्किट ड्रो गरते है तो उस चाइम पर आपको बता होना चाहिए कि कौन से सिंबल का क्या मतलब होता है और और जिस पर इस चाप्टर में यह क्वेशन आता ही आता है मतलब बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है तो वह भी हम इसमें पढ़ने वाले तो यह एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से यह वीडियो बहुत स्यादा इंपॉर्टेंट है तो प्लीज इसे लास तक देखिएगा आप नव सिंबल्स देखिए इसमें मैंने पूरी प्रॉपर लिस्ट बना रखिया और इस वीडियो में जो भी पढ़ेंगे वो नोट्स की फॉर्म में आपको पीडियाफ उनकी पीडियाफ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और इस चाप्टर की प्रिवेस वीडियो का लि मने आपके पास तो उसमें क्या है एक रिखिए लिए कि आपके सब्सक्रिप्रन पास होता है सबसे पहले हां आपके पास ऑप ना मुल्म सैल कंशि यह प्लुछा जब में यह बंता ह gift in बक उनकी उनकी इत्याम मन्म तु कि उसको स्केजिपैने हो उसको आप क्या कहते हैं तो वो आपकी एक battery बन जाती है इसके बाद में next है joint wire, joint wire means कि जो wire है उसमें circuit में आपकी connected है तो यह ऐसे single dash और उपर से यह perpendicular, अब अगर wire आपकी joint नहीं है तो यह उसका symbol होता है, it means कि circuit अभी आपका incomplete है next है key means switch key या switch आप दोनों में से कुछ भी बोल सकते है, अगर आपकी key open है, तो यह circuit होता है बीच में इसमें dot नहीं होता है इन दोनों में से किसी भी एक symbol से key को openly show कर सकते है अगर key closed है, तो उस चाइम पर आप यह symbol यूज करते हैं, दोनों में difference सर्फ छोटा सा है, कि बीच में आपे dot लग जाता है, और यह आपस में combine हो जाते हैं, तो यह key open है और यह वाली switched है, means कि यह close है next है bulb, बल्ब के लिए आप यह symbol use करते हैं, एमीटर आपका मैंने बताया था, capital A लेते हैं प्लस और माइनस, वहीं वोल्ट वीटर में आप वी लेंगे, एमीटर नाम से ही ए आता है, और इसमें वोल्ट मीटर की स्टार्टिंग किस से होती है, वी से, तो एमीटर के लिए आपने ए लिया और वोल्ट मीटर के लिया आपने वी लिया, उसके बाद में एक साहता है, रिजिस्टेंस यह सिंबल होता है, सर्किट में यह रिजिस्टेंस कैसे आड होता है, और किस तरीके से यह भी हम ओम पढ़ेंगे और उसके बाद के जितने भी टॉपिक्स पढ़ेंगे उसमें आपकी यह ताम बार बार यूस होने वाली है, तो यह सिंबल्स आपको याद रखने है, रिजिस्टेंस और रियोस्टेंस यह भी आपका ओम स्लो में ही आएगा, जब बढ़ेंगे तो इसमें दोनों चीज़ें आपको ज्याद अच्छे से समझ बहाएंगे, यह सिर्फ आपके पास सिंबल्स की एक लिस्ट है, रिजिस्टेंस के बाद मे को सर्किट में कौन सी चीज को आइडेंटिफाई करना है, और अब हम इस चाप्टर का बहुत स्यादा इंपॉर्टन टॉपिक करेंगे, विच इस ओम स्लो, ओम स्लो हमें जोर्ज साइमन ओम ने दिया था, नाइंटीन सेंचूरी में जर्मन के थे और अब क्वेशन ही आता हमें बहुत मल्टी वराइटी के डिवाइस की जरुत होती है, अब हर एक डिवाइस में कितनी वोल्टेज होनी चाहिए, कितना रिजिस्टर चाहिए तो उन सब को मेजर करने के लिए एक हमें टर्म चाहिए थी एक प्रसेस चाहिए था कि किस तरीके साम उसको पढ़ेंगे जैसे हमारे पास डिवाइस में आप एक्जामपल ले लेजे, Ad fonction की बात करते हैं, किचिन में हमारे पास धिरो ऐपलाइंस होते हैं, जो की electricity से connect होते हैं, जैसे आपका केटल हो गया पानी 의 करम करने के लिए जो यूज़ करते हैं, या फिर आपका mobile phone हो गया, laptop charger, या कोई इसी चीज जो इलेक्ट्रोनिक डिवाइस होते हैं उन सब में कितने लेवल पर वोल्टेज चाहिए कितना रिजिस्टेंस चाहिए उन सब को कैल्कुलेट और मेजर करने के लिए जिसे वो डिवाइस अच्छे से चले और उसकी लाइफ भी काफी ज्यादा रहे तो उसके सब्सक्राइब इसका नाम वने दिए ओम सब्सक्राइब जब यह जोय साइमन ने में इन्होंने क्या करेंस निकाला था बिट्वीन करंट आए करेंट क्नक्री उसके electrons freely move करते हैं और insulators में electrons move नहीं करते and potential difference V across the terminal of the conductor using the circuit diagram इन्होंने क्या लिया था current IE और potential difference V इन दोनों के बीच का relation निकाला था circuit diagram के थूँ He observed that the potential difference and current varied linearly इन्होंने एक चीज़ बताई थी कि जो potential difference है और current है वो different different points पे vary करता है मतलब की linearly vary करता है uniform motion में अगर आपके पास question आता है ohm slow में आपको graph draw करना है तो ohm slow का graph क्यूंकि यहाँ पे linearly लिखा हुआ है तो obviously इसका जो graph होगा वो हमेशा straight line होगा means की origin से line pass करते हुए यह V voltage हो गया IE यहाँ पे current के लिए है अब इसमें देखिए V is directly proportional to I जब कभी भी यह वाला symbol होता है इसको आप directly proportional बोलते हैं directly proportional का मतलब होता है कि यह दोनों चीजों में से एक चीज भी अगर increase करेगी तो दूसरी चीज automatically increase करेगी अगर एक चीज decrease करेगी तो दूसरी चीज भी अपने आपी decrease करेगी it means अगर voltage increase करती है तो current भी increase करेगा means की बढ़ेगा और अगर आपकी voltage कम होती है तो current अपने आप कम होने लग जाएगा अब जो यह जो straight line होती है इसका जो slope होता है वो equals to होता है R के R होता है resistance, resistance क्या होता है कैसे इसको यूज करते हैं यह अभी मैं आपको आगे समझाओंगी फिलाल अभी इतना देखिया आपकी ohms low के लिए आपका जो graph होता है वो हमेशा straight line होता है यह आपका one marker question बन सकता है अब यह देखिए आपका circuit diagram मैंने आपको इस chapter की पहली वीडियो में emitter और voltmeter दोनों separate separate पढ़ाए है कि किस तरीके से दोनों को कहा लगाया जाता है emitter को हमेशा series में add करते है और voltmeter को हमेशा parallel में add करते है तो यह देखिए यह आपकी battery हो गई यह key हो गई है यहाँ पर हमने इसको emitter को add किया अब जिस साइड बैटरी का plus है उस साइड यह emitter का भी plus जाएगा और same plus minus और फिर जो आपने क्या लगाया वोल्ट मीटर तो वोल्ट मीटर कहा होगा आपका हमेशा parallel में या आप conductor लीजे इंसुले स्वारी conductor लीजे चाहे resistance लीजे या फिर बल्ब लीजे तो वोल्ट मीटर हमेशा इसके parallel में होता है आप इसके बाद में next यहाँ पर आता है आपका यह जो टर्म दे रखिए इसको क् हमें इस तरीकल आपके से बनता है और आपके से बनता है तो यह तो आपने देखा कि प्रस्पर हो गयाा जो उन में इसके अगर question आजाए state ohm slow या ohm slow को आपको define करना आजाए तो आप इसको कैसे define करेंगे ohm slow states that electric current following through a conductor is directly proportional to the potential difference across it ends under standard temperature and pressure conditions. मैंने अभी आपको उपर समझाई है यह चीज कि जुतने जो आपकी voltage है means कि जो potential difference between the points is directly proportional to the current I. यहाँ बे देखे वी is directly proportional to I. यह आपका ohm slow से condition आती है अब जो यह हमारे पास proportionality sound है इसको हटाने के लिए हम कोई भी constant use करेंगे तो इसको हटाने के लिए constant use होगा R क्यों क्योंकि इसका जो slope होता है वो equal होता है किसके capital R के R means resistance के तो वी is directly proportional to I से आपके पासे condition आते है V is equal to I R यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा important formula है V यहाँ पर voltage या potential difference है I यहाँ पर current है R resistance है इसके उपर numerical आता है और आपको पता होना चाहिए कि क्या symbol meanings है क्योंकि आपके लिए बहुत ही ज्यादा important है आप देखे आर जो है आपका proportionality constant है for the given metal at given temperature and is called resistance R को हम क्या बोलेंगे resistance I current जिसकी unit क्या होती है ampere V potential difference जिसको आप V से major करते है नेक्स है resistance resistance क्या होता है it is a property of conductor that observes sorry that opposes the flow of current it means कि resistance आप conductor की वह property होती है जो current के flow को रिजिस्ट करती है means कि रोपती है it is represented by R and symbol is ohm resistance का symbol क्या होता है ohm SI unit इसकी ohm होती है इसके अलावा जो मैंने आपको पीछे formula डिलाइब कर वाया था V is equal to IR तो उसी से आपका ये R equals to V upon में आई आगया अब जब unit आई है SI unit के है इसकी ohm तो one ohm को define करेंगे one ohm the resistance of a conductor is set to be one ohm when potential difference across the conductor is one voltage ये आपका potential difference है and the current following through it is one ampere आपके पास question बहुत बार exam में आता है ये कि one ohm को define करिये या किसी भी SI unit को अभी तक हमने जितनी भी physical quantities पढ़ी है उन सबकी SI unit मैंने आपको बताई है और उनकी definition भी आपको दिये तो आपके पास एक question one markers में आ सकता है कि कोई भी आपसे term पूछ ली जाए उसके SI unit given हो और उस रिजिस्टेंस और रियोस्टेट यह दोनों टाम्स हमने सर्केट में यूज करी थी रियोस्टेट का मतलब क्या होता है इट इस एन electronic device used to control the current by varying the resistance इट मीन्स कि अगर एक particular point पे रिजिस्टेंस चेंज हो जाता है तो उस टाइं पे जो current कर उसमें फ्लोव हो रहा है उसको हमेशा current control किया जाता है इस डिवाइस की है से वहीं रिजिस्टेंस करन को opposite करता है फ्लोव करन को या तो रिजिस्ट करता है मीन्स की प्रोपता है रियोस्टेट के लिए भी वही वी इक्वल श्रू आई आर से आपका एगा आई इक्वल श्रू वी अपॉन में आर यह आप तो दूसरी वाली automatically decrease करेगी इसका मतलब होता है कि terms आपस में opposite हो जाएंगी अगर increase हो रही है एक side से बढ़ रही है तो दूसरी side से घटेगी वहीं अगर आपके पास term आती है directly proportional तो इसका मतलब होता है जो term अगर increase करे तो दूसरी वाली भी बढ़ेगी और अगर पहले वाल कम हो रही है तो दूसरी वाली भी कम होगी next है जब हम increase या decrease करते हैं current को accordingly in the circuit a component used is called reostate means कि अगर आपका जो circuit है उसमें कभी भी current को increase या decrease means कम या फिर ज्यादा कर जाए according to component या resistance तो उसको control करने के लिए जो हम device use करते हैं उसको आप reostate कहते हैं that regulates a current without changing potential difference जो current को regulate करता है without changing potential difference potential difference means V को change नहीं होने देता और automatically current को convert कर देता है means की current की जो flow हो रहा है current flow हो रहा है या charges flow हो रहे है उनको बिना stop करें यह current की flowing को continuation में रखता है यह आपके लिए बहुत important device है इसका symbol आ रहे चोता है यह इसके symbols होते हैं draw करते वक्त मैंने आपको पीछे अभी बताया था इसको किस तरीके से जो करते हैं if a conductor has less resistance then more current will be flow through it अगर किसी भी conductor में resistance कम होगा तो जो उसमें current flow करेगा वो बहुत ही ज्यादा करेगा now next topic factors जिसके उपर resistance depend करता है इसमें हमारे पास तीन factors हैं जिनके उपर resistance depend करता है सबसे पहला आता है related length की अगर बात करें तो देखे यह diagram यह मैंने ट्यूब ले रखे है ट्यूब में यह एल हो गया और यह बात करेंगे जो यह वाला एरिया इसको आप बोलते है cross section area अगर factors की बात करें तो सबसे पहले वो किसी भी जो आपके बास material या ऊच्वाटसेंट से उसकी लेंथ की ओपर इट मेंस r is directly ले uy आश्य अपर सकते ले सकते हों सब्सक्रक्राइब करेखाता है यह बाद पहले भी पोपोश now क्या होता है इसे आप one mark कर दीजिए then second first आप हमेशा length के उपर डिबेंड करता है resistance second depend करता है on its cross sectional area जिसको आप किसे शो करता है capital A से R is inversely proportional to L upon A इसे आपने second नाम दे दिया अब third on the nature of material ये तीन important points है इसके उपर question आता है कि किन points पे resistance depend करता है तो आप ये तीन points उसमें लिखेंगे अब जो मैंने second point लिखा है R is inversely proportional to L upon A और जो हमारा first point था R is directly proportional to L इन दोनों से हमने relation निकाला है देखिए यहां पे R is inversely proportional to L upon A जो second से आया और first था आपका R is directly proportional to L इन दोनों relations इन दोनों term से हमारे पास एक relation आता है R equals to ये जो proportionality sound है इसको हटाने के लिए हमेशे हमें कॉफिशेंट की जरूरत होती है जैसे हमने V equals to IR जब पढ़ा था ओम लो तो उसमें V is directly proportional to I था जब proportionality sound proportionality sign जब आपने हटाया तो उसमें हमने आर यूज किया था सेम ऐसे इसमें जब हम इस sign को हटाएंगे तो हम एक term यूज करेंगे इसको बोलते हैं रो ये जो ऐसे बना हुआ है आर इक्वल स्टू रो एल अपन में ए रो को बोला आपके नुमेरिकल में बहुत ज्यादा है अभी तक इस वीडियो में हमने ओम स्लो पड़ा फेक्टर्स पड़े जिनके ओपर रिजिस्टंस डिपेंड करता है और कुछ बोलते सिम्बल दें जो कि इस तरीके से स्केट में आप उसको यूँज करते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस चाप्टर की हम रिजिस्टिवीटी पढ़ेंगे जो कि मैंने यहां पर अभी टर्म यूज करिये रो क्या होता है रिजिस्टिविटी इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे उसके अलावा सीरीज और पैलल में रिजिस्टन्स को कैसे आड़ किया जाता है तो यह सब कुछ हम पढ़ने वाले है आई हो आपको यह वीडियो पसंद आई हो और यह सारे नोट्स आपको हर एक वीडियो क8 सिर्टिवाषित डिन बिल जाएंगे और जितने फीश चाप्टर की प्रीवेस वीडियो घdiया उस fed सब के लिक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे प्लीस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीज़ेगा और स्चेट्टून्ट विडा thank you so much